और आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं हमें बाएं और करवट करके ही क्यों सोना चाहिए जी हाँ दोस्तों यह एक नियम होता है कि सोते वक्त हमें बाएं और ही करवट करके सोना चाहिए तो यह हमें क्यों करना चाहिए बाएं और करके क्यों सोना चाहिए अगर हम किसी तरह की करवट ले यह हमें पता नहीं होता है कभी हम दाई और करवट लेते हैं तो कभी हम बाई और तो कभी अंधे मू लेटके सो जाते हैं जिससे हमें लगता है कि आराम मिल रहा है और हमें जिधर को भी आराम मिलता है उधर हम लेटके उसी पोजीशन में सो जाते ह आपको यह बात पता है कि रात को जब हम सोते हैं तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हमारे इस करवट से हमारे शरीर के अंगों के साथ साथ दिमाग पर भी फर्क पड़ता है विशेशग्यों के अनुसार बाय और करवट लेकर सोना अगर सोते हैं तो आपकी सेहत के लिए काफी फायदे मंद होता है इससे आप कई बीमारियों से बच सकते हैं लेकिन कई बार रात को सोते वक्त खुद नहीं पता होता है कि हम किस पोजिशन में लिटे हैं इसलिए कोशिश करें कि बाय और पोजिशन पकड़ कर ही सोएं और इसी और आप अपना आदत बना लें इससे हमें पेट संबंदित कई समस्याओं से निजात मिलती हैं साथ ही आपका दिमाग भी सुचार रूप से काम करेगा अगर आपके पेट संबंदि जैसे पेट का फूलना, गैस बनना, एसे डिटी की समस्याओं आदी है तो इससे आपको काफी फाइदा मिल सकता है डॉक्टर के अनसार माना जाता है कि बाइ और करवट लेकर सोने से शरीर में जमा होने वाला टॉक्सिन धीरे-धीरे लसीका तंतर द्वारा निकल जाता है क्योंकि बाइद और सोने से हमें लीवर पर किसी प्र्कार का कोई दबाव नहीं पड़ता इसलिए यह टॉक्सिन सरीर से बाहर निकलने में सफल हो जाते हैं, जिससे आप कई बिमारियों से बच जाते हैं, बाए और सोने के कारण ग्रैविटी भोचन को छोटे आथ में बड़ी आथ तक आराम से पहुचाने में मदद मिलता है, जिसके कारण आपका सुबह का, सुबह आपका पेट आसानी से साफ हो जाता है, आप जानते हैं कि हमारे शरी में सबसे ज़्यादा गंदगी हमारे लीवर और किड्नी में पाई जाती है, इसी कारण रात को सोते समय हमें ज़्यादा प्रेशर इन पेट में पढ़ता है, जिसके कारण हमें एसिडिटी की समस्या हो द्धीक प्रकार से होने लगेंगे इससे ज़्यादा बाइल जूस निकलता है और जिससे वशा ठीक प्रकार से पच्टा है साथ ही लिवर का जो फied होता है जमा होता है वह भी नहीं जम पाता है तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आप भी जान गया होंगे कि हमें बाई और करवट लेकर क्यों सौना चाहिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना बोले और अगर आपको इस वीडिय वाले वीडियो लेकर आने वाले है जो कि आपके लिए बहुत ही महत्पूर्ण साबित होने वाले है तो दोस्तों मिलते हैं वीडियो में इस वीडियो के लिए देखने के लिए धनेवाए तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों